रात के अंधेरे में घने कोहरे ने पूरे शहर को घेर रखा था। अंजलि, जो हाल ही में एक नए फ्लैट में शिफ्ट हुई थी, अकेली घर में बैठी थी। उस दिन उसे देर रात तक ऑफिस में काम करना पड़ा था और घर आकर वह बुरी तरह थक चुकी थी। फ्लैट नया था, इसलिए आस पड़ोस से ज्यादा जान पहचान भी नहीं थी। रात के करीब बारह बजे होंगे। अंजलि अपने कमरे में बैठी काम खत्म कर रही थी, तभी उसे दरवाजे पर हल्की दस्तक सुनाई दी। वह थोड़ा हैरान हुई, क्योंकि इतनी रात को कौन आ सकता था। उसने सोचा शायद कोई पड़ोसी होगा। दरवाजा खोलने से पहले उसने दरवाजे के झरोखे से झांक कर देखा। बाहर एक अजीब सी दिखने वाली महिला खड़ी थी। वह बहुत कमजोर लग रही थी। उसकी आंखों में कुछ डरावना था, जैसे वह कुछ कहना चाह रही हो लेकिन उसकी आवाज खो गई हो। अंजलि का दिल तेजी से धड़कने लगा। वह समझ नहीं पा रही थी कि क्या करे। लेकिन फिर उसने खुद को संभाला और दरवाजा खोल दिया। महिला ने धीमी आवाज में कहा, क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो? मैं रास्ता भटक गई हूँ। अंजलि को उसकी आवाज में कुछ अजीब सा महसूस हुआ, मानो वह आवाज दूर से आ रही हो। उसने महिला से पूछा, आप कहाँ जाना चाहती हैं? महिला ने ठंडी नजरों से उसकी ओर देखा और बोली, तुम्हारे पास। अंजलि के रोंगटे खड़े हो गए। वह तुरंत दरवाजा बंद करने की कोशिश करने लगी, लेकिन महिला ने अचानक दरवाजा पकड़ लिया। उसकी ताकत इंसान जैसी नहीं थी। वह धक्का मारकर अंदर आ गई। अब उसकी आंखों में नफरत और डरावनी चमक थी। अंजलि ने चीखने की कोशिश की, लेकिन उसकी आवाज भी जैसे घुट गई थी। महिला धीरे धीरे उसके पास आ रही थी। कमरे की बत्तियां अचानक झपकने लगी। तभी महिला ने धीरे से कहा, यह घर मेरा था। तुमने इसे ले लिया। अब तुम्हें इसकी कीमत चुकानी होगी। अगली सुबह अंजलि के फ्लैट में सब कुछ सामान्य था, सिवाय इसके कि अंजलि कहीं नहीं थी। उसकी चीजें वैसे ही रखी थी, लेकिन खुद वह गायब थी। लोग कहते हैं कि उस फ्लैट में अब रात को किसी महिला के रोने की आवाज आती है और जो भी उस घर में जाता है वह अंजलि को कभी नहीं देखता, लेकिन उसे महसूस जरूर करता है।